आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन यहाँ पर पूछ रहा है कि the most abundant six elements found in living beings are, यानी कि जो हमारे लिविंग बीइंग्स हैं उनमें सबसे ज़्यादा मात्रा में पाए जाने वाले वो छह एलिमेंट्स कौन हैं। तो यहाँ हमें ऑप्शंस में कुछ कॉम्बिनेशंस दिए हैं। यहाँ हमारे पास एक टेबल है जिसमें हम ध्यान से देख पाएँगे कि हमारे कौन-कौन से एलिमेंट किस-किस मात्रा में मौजूद है हमारे बॉडी के अंदर। तो आइए हम देखते हैं एक एक करके। सबसे ज़्यादा अबंडेंट है हमारा ऑक्सीजन, ये देखिए ये 65% हमारी बॉडी में प्रेजेंट है। इसके बाद आता है कार्बन जो कि 18% है। फिर आता है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन हमारा 10% ऑफ द होल बॉडी है। और इसके बाद आ जाता है नाइट्रोजन, नाइट्रोजन हमारा 3% है। अब देखिए इसके बाद के जितने भी एलिमेंट्स हैं उनको भी हम देख लेते हैं एक एक करके। जो कैल्शियम है वो हमारे पास 1.5% है, फॉस्फोरस हमारे पास 1.0% है, पोटेशियम हमारे पास 0.4% है और सल्फर हमारे पास 0.3% है। इसके नीचे जो आते हैं वो है हमारा सोडियम जो कि 0.2% है, फिर आ जाता है क्लोरीन, मैग्नीशियम और ऐसे ही ट्रेस एलिमेंट्स आ जाते हैं। ट्रेस एलिमेंट्स में यहाँ पर मैंगनीज हमारा यानी कि लेस देन 1% है, यानी कि एक ट्रेस एलिमेंट के रूप में इसे गिना जाता है। अब अगर अपने ऑप्शंस देखें तो पहले कॉम्बिनेशन में दिया है carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen, phosphorus और सल्फर। तो देखिए ये जो पहले पाँच हैं ये तो हमें पता है काफ़ी एबंडेंट है हमारी बॉडी में, तो ये बिल्कुल, ये चार तो बिल्कुल सही है। सल्फर हमारा आ जाता है यहाँ पर 0.3 यानी कि सोडियम से ऊपर, तो हम इसको कंसिडर थोड़ी देर में करेंगे। बाकी ऑप्शंस देख लेते हैं। हमें अब यहाँ पर सबसे अप्रोप्रिएट आंसर ढूंढना होगा। बाकी जो ऑप्शंस है उसमें सेकंड कॉम्बिनेशन दिया है कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, फिर कैल्शियम दिया है तो कैल्शियम भी हमारा यहाँ पर काफ़ी एबंडेंट है और यहाँ इन्होंने दे दिया है सोडियम। तो देखिए सोडियम हमारा सल्फर से भी कम परसेंट में मिलता है, यानी कि 0.2% मिलता है, तो सोडियम हमारा मोस्ट अबंडेंट में नहीं गिना जाएगा, तो इसलिए सेकंड ऑप्शन तो हमारा हो जाता है गलत। सिमिलरली हमारा जो ऑप्शन थ्री है उसमें तो ये पोटेशियम को भी कह रहा है और हमारा मैग्नीशियम कह रहा है। ये सारे आप देख सकते हैं मैग्नीशियम यहाँ पर प्रेजेंट है 0.1 में, तो ये भी हमारा मोस्ट अबंडेंट में से नहीं आएगा, तो ये ऑप्शन भी गलत हुआ।
जो हमारा ऑप्शन फोर है, इसमें ये कह रहा है मैंगनीज, तो मैंगनीज हमारा ट्रेस एलिमेंट में गिना जाता है, ना कि मोस्ट अबंडेंट में, तो इसलिए हमारा कॉम्बिनेशन फोर भी गलत हो जाता है। अब अगर हम कंसिडर करें तो इसमें से सबसे अप्रोप्रिएट आंसर हमारा ऑप्शन वन होता है, क्योंकि यहाँ पर सल्फर जो है वो इस सोडियम से तो कई गुना ज़्यादा है हमारी बॉडी में। हमें ये पता है कि सल्फर हमारा किस फॉर्म में मिल रहा है। एक तो सल्फर हमारे जितने भी सिस्टीन जैसे हमारे सिस्टीन जैसे अमीनो एसिड्स हैं उसमें हमें पता है डाइसल्फाइड बॉन्ड्स होते हैं। जितने भी हमारी एंटीबॉडीज़ हैं उनमें भी डाइसल्फाइड बॉन्ड होते हैं, इंसुलिन में डाइसल्फाइड बॉन्ड मिलते हैं। तो ऐसे हमारा सल्फर प्रेजेंट होता है हमारी बॉडी के अंदर अमीनो एसिड्स में, तो इसलिए हमारा ऑप्शन ए हो जाता है बिल्कुल करेक्ट। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।